हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Gudcef Drop एक एंटीबायोटिक दवा है। यह आमतौर पर बच्चों को कान, आंखों, नाक, गले, फेफड़े, त्वचा, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट और यूरिनरी ट्रैक्ट को लक्षित करने वाले बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण की विस्तृत रेंज के इलाज के लिए दिया जाता है। यह बच्चों और किशोरों में टाइफाइड बुखार के इलाज में भी प्रभावी है। खाने के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद यह दवा अपने बच्चे को दें। अगर आपके बच्चे के पेट में परेशानी हो जाती है तो हो सके तो इसे खाने के साथ दें। निर्धारित खुराक लेना सुनिश्चित करें, क्योंकि इसे इन्फेक्शन के प्रकार, गंभीरता और आपके बच्चे की आयु और वजन को ध्यान में रखते हुए दिया गया है। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर दवा को छोड़ देता है और दवा को बाहर निकाल देता है तो वही खुराक दोहराएं, लेकिन अगली खुराक का समय होने पर खुराक को दोगुना न करें। सर्दी और फ्लू के लक्षण होने पर अपने बच्चे को यह दवा न दें, क्योंकि यह दवा एक एंटीबायोटिक है और वायरस के कारण होने वाले इन्फेक्शन में असर नहीं करती है। डॉक्टर खांसी और जुकाम के लिए इस दवा की सलाह तभी देते हैं जब उन्हें किसी भी अंतर्निहित माध्यमिक बैक्टीरियल संक्रमण का पता लगता है। इस दवा के कुछ मामूली और अस्थायी दुष्प्रभावों में उल्टी, दस्त, मतली, दाने और सिरदर्द शामिल हैं। आपके बच्चे के शरीर को इस दवा की आदत लगने के बाद यह साइड इफ़ेक्ट कम हो जाएंगे। हालांकि अगर यह प्रभाव रहते हैं और आपके बच्चे को परेशान करते हैं तो डॉक्टर को तुरंत कॉल करें। अपने बच्चे के डॉक्टर को अपने बच्चे का पूरा मेडिकल इतिहास बताएं, जिसमें पहले हुआ एलर्जी का कोई एपिसोड, हृदय संबंधी समस्या, रक्त संबंधी विकार, जन्म विकार, एयरवे अवरोध, फेफड़ों की असंगति, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल समस्या, त्वचा संबंधी विकार, लिवर की खराबी और किडनी की खराबी आदि शामिल हैं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।